यहाँ पे देखिए हम लोग कॉन्सेंट्रिक जोन मॉडल को समझेंगे और इससे रिलेटेड जो प्रश्न आते हैं उसको समझेंगे और इसी में ही आपका टोटल ये कंप्लीट हो जाएगा। तो सबसे पहले बर्गेस का ये जानते हैं कि जो कॉन्सेंट्रिक जोन मॉडल है, संकेंद्रीय वलय सिद्धांत या संकेंद्रीय कटिबंध सिद्धांत जो बर्गेस का है, ये पार्क और बर्गेस दोनों ने मिलके दिया था, ठीक है। और पहली बार जो इन्होंने बात कही थी 1920 में बोला था, जिसमें छः जोन बताए थे। हालांकि दोनों मिल के 1925 में जो है ये टोटल आपका फाइव जोन को डिवाइड किया गया, जिसमें जो आपका ट्रांजिशन जोन और फैक्ट्री जोन दोनों को एक में किया गया और सबसे सेंटर में आपका सीबीडी होता है, उसके बाहर जो पेटी है उसमें आपका फैक्ट्री जोन या ट्रांजिशन जोन कहा गया और उसके बाहर जो तीसरे नंबर पे था ये आपका जो वर्किंग क्लास जोन था और चौथे नंबर पे आपका ये मिडल क्लास का था, ये आपका लोअर क्लास का था, ये मिडल क्लास या हाई वाले भी इसमें रहते थे और सबसे बाहरी जो पेटी थी वो आपका कंप्यूटर जोन या अभिगमन पेटी भी कहा गया था। तो ये पूरा मॉडल जो है बर्गेस ने किसके संदर्भ में दिया था, ये प्रश्न आपसे पूछा जाएगा। तो ये शिकागो के संदर्भ में इन्होंने ये दिया था, ठीक है। अब यहाँ पे आपका आगे एक आरेख यहाँ पे उपलब्ध कराया गया है। ये आपका क्या है कि पूरा दिया गया है कि जोन वन में क्या था, सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट, यानी कि यहाँ पे जो यहाँ पे आपका लैंड का की वैल्यू थी वो सबसे हाईएस्ट थी, क्योंकि ये आपका सीबीडी होता है, ये सिटी का कोर एरिया होता है, ठीक है। और यहाँ पे दिया है कि यहाँ पे अर्न मैक्सिमम इकोनॉमिक रिटर्न, यानी कि सबसे ज़्यादा जो इकोनॉमिक रिटर्न मिलता था वो आपका सीबीडी से मिलता था। दूसरा जो जोन था ये ट्रांजिशन जोन कहा गया, इसी में आपका फैक्ट्री भी शामिल थी, इसी में आपका अबेंडन्ड बिल्डिंग यानी कि जो पुरानी बिल्डिंगें थी त्याग दी गई थी। Mixed residential and commercial use, यहाँ पे आपका कमर्शियल और रेजिडेंशियल दोनों यूज मिलता है। ये देखिए प्रश्न आपसे पूछे गए, आप प्रीवियस ईयर सॉल्व करेंगे वहाँ पे आपका मिल जाएगा। तो ट्रांजिशन जोन या फैक्ट्री जोन में या इंडस्ट्रियल जोन में, ये कौन सा जोन था, सेकेंड जोन था, जिसमें आपका मिक्स्ड रेजिडेंशियल और कमर्शियल यूज दोनों मिलता है, ठीक है। यहाँ पे आपका फैक्ट्री भी शामिल थी। तीसरे जोन में क्या था, तीसरे में आपका इनर सिटी या वर्किंग क्लास के लोग यहाँ पे रहते थे, यानी कि जो सिंगल फैमिली वाले थे वो यहाँ पे रहते थे, या जो वर्क करने वाले लोग थे वो आपका तीसरे जोन में रहते थे, या इसे आप घेटोज भी कह सकते हैं। और चौथा जो जोन था ये आपका रेजिडेंशियल जोन कहा गया, और इसमें आपका सिंगल फैमिली वाले लोग रहते थे, और साथ ही साथ इसमें आपका हाई क्लास के लोग भी यहाँ पे निवास करते थे। ये आपका बेटर रेजिडेंशियल एरिया था, ठीक है। और जो सबसे लास्ट का था ये आपका कंप्यूटर जोन कहा गया, जो फाइव नंबर का था। तो कोई भी शहर हो उसके लास्ट में क्या होता है, यहाँ पे ग्रामीण नगरीय दोनों के गुण यहाँ पे देखे जाते हैं, यानी कि आप कह सकते हैं कि आमलैंड एरिया या फ्रिंज एरिया इसे कह सकते हैं। तो जो फ्रिंज एरिया था ये कंप्यूटर जोन बोला गया, जिसमें ग्रामीण और नगरीय दोनों प्रकार के विशेषताएं पाई जाती हैं। तो यहाँ पे देखिए ये दिया भी गया है कि पेरिफेरल एरिया या हाई इनकम ग्रुप के लोग भी यहाँ पे रहते थे, यानी कि जो बहुत ज़्यादा धनी लोग थे तो क्या करते थे कि जो फार्म हाउस बनाएंगे ये सिटी से बाहर बनाएंगे। तो सिटी से बाहर यानी कि आपका यहाँ से मान लीजिए सिटी आपका 20 किलोमीटर रेंज में ये है, तो 20 से 25 किलोमीटर रेंज में ये आपका बाहरी फार्म हाउस वगैरह बनाते थे। तो ये आपका हाई इनकम ग्रुप हो गया। इसके अलावा जो पेरीफेरल एरिया था, जैसे यहाँ के रहने वाले जो लोग हैं ग्रामीण वाले, ये क्या करते थे, काम करने आते थे सीबीडी में। कोई आपका सेकंड में यानी इंडस्ट्रियल एरिया में काम करने आएगा, कोई आपका सीबीडी में काम करने आएगा। फिर ये क्या करते थे, वापस लौट जाते थे अपने घर को, यानी शाम तक पहुंच जाते थे और सुबह काम करने आते थे। तो यही यहाँ पे बर्गेस ने शिकागो नगर के बारे में बताया था। यदि इसका हम इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो आपका जो मुजफ्फर नगर है वो शिकागो नगर पे कुछ आपका यहाँ पे इम्प्लीमेंट इसका होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये टोटल बर्गेस ने दिया था। इसके अलावा देखिए यहाँ पे आपका दिखाया भी गया है कि ये पार्क और बर्गेस का जो कंसेंट्रिक जोन मॉडल था, एक चीज़ और ये यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ये किस पे आधारित था, ये पूरा आपका पारिस्थितिक संरचना था, ठीक है। ये नगरों की पारिस्थितिक संरचना और नगरीय भूमि उपयोग पे आधारित ये पहला सिद्धांत भी था, नगरीय भूमि उपयोग। इसके बाद आपका सेक्टर थ्योरी जो था वो इसके बाद आया था, वो आपका 1939 के आसपास आया था, ये आपका 25 में ही आ गया था, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ये आपका मिशिगन जो ये आपका लेक दिया गया है, मिशिगन झील है, उसी पे आपका शिकागो बसा हुआ है, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे आपका पूरा दिखाया गया ये आपका क्या है, ये आपका सीबीडी है, सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट। देखिए यहाँ पे आपका लिखा भी गया। दूसरे में देखिए आपका ट्रांजिशन जोन में क्या था, रिसेंट इमिग्रेशन था। और आपका यहाँ पे देखिए क्या दिया है, फैक्ट्रीज थी। और यहाँ पे आपका अबेंडोन्ड बिल्डिंग थी, यानी जो पुरानी बिल्डिंगें थी आपका सीबीडी के बाद ट्रांजिशन जोन में थी दूसरे नंबर में। तीसरे नंबर में देखिए आपका यहाँ पे सिंगल फैमिली टेनेंट्स, यानी कि आपका ये वर्किंग क्लास का ये जोन था तीसरा वाला। चौथा वाला जो जोन था ये रेजिडेंशियल था। और पांचवें में आपका सबर्ब, यानी कि जो ग्रामीण नगरीय अधिवासों में यहाँ पे आप देखिए फ्रिंज एरिया में या उपांतीय क्षेत्र में जो लोग रहते थे वो आपका कंप्यूटर जोन में आते थे, अभिगमन पेटी इसे हिंदी में कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अगला जो यहाँ पे कुछ पॉइंट दिए गए इसको आप ध्यान रखिएगा। ये आपका दिया है Chicago as a living laboratory, the city evolves through radial expansion. जो सिटी का विस्तार था कैसा था, अरीय था, ठीक है।
आर ई यानी कि रेडियल था। और area closest to the dynamic core are the most impacted by change. यहाँ जोन टू में दिया है कि ट्रांजिशन जोन जो था ये प्राइमरी एरिया के लिए ये डिवाइंस था। और यहाँ पे compressed by commercial and industrial expansion, centre of residential, यहाँ पे वही कह रहा है कि आपका जो ध्यान रखिएगा रेजिडेंशियल और कमर्शियल दोनों चीज़ें किस जोन में होती थी, ये आपका जोन टू में होती थी, ठीक है। यहाँ पे आपको फिर से ले चलते हैं, ये आपका मिक्स्ड, इसी को आप ध्यान रखेंगे, ये पूरा आपका हो जाएगा। तो ये भी पूछा गया है कि सबसे महंगी जो ज़मीन थी ये कहाँ पे होती थी, तो सीबीडी में, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो आर्थिक रिटर्न्स होता था वो प्राप्ति होती थी कहाँ से होती थी, सीबीडी से होती थी। मिक्स्ड रेजिडेंशियल और कमर्शियल चीज़ें कहाँ पे मिलती थी, ये आपका ट्रांजिशन जोन में मिलती थी, ठीक है। ये आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे इतना ही। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो अपने मित्रों तक शेयर करना ज़रूर, शेयर ज़रूर करें। और यहाँ पे देखिए, यदि आप हमारे जो कोर्सेज चल रहे हैं उससे जुड़ना चाहते हैं तो इस नंबर पे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, कंप्लीट डिटेल आपको वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। आज के लिए इतना ही, thanks for watching.